नमस्कार, हमारी खास पेशकश धन वर्षा के मंत्र में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आयुषी गुप्ता। हर साल दिवाली का त्योहार कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को मनाई जाती है और दिवाली का पर्व उत्साह और धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन मुख्य रूप से भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है और यह मान्यता है कि इस दिन सच्चे मन से पूजा करने और अच्छे कर्म करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है, जिससे घर में धन समृद्धि आती है। आपको बता दें कि दिवाली पर माता लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा की जाती है, जिससे घर में सुख, समृद्धि और शांति आती है। दीपक जलाने का विशेष महत्व है क्योंकि यह अंधकार को दूर कर प्रकाश का प्रतीक होता है। माना जाता है कि दीपक जलाने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है, जिससे घर में धन धान्य की वर्षा होती है। और हमारे साथ स्टूडियो में दो गेस्ट मौजूद है, पारुल चौधरी और नीति शर्मा। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला सवाल पारुल जी आपसे ही लेना चाहूंगी। बहुत कंफ्यूजन है लोगों को कि दिवाली मनाए कब, इकतीस को मनाए, एक को मनाए। आप पहले दर्शकों को बता दीजिए कि दिवाली मनाए कब और पूजा की विधि भी।
जी, news eighteen के दर्शकों को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है, इकतीस की है, एक की है। बहुत ही अच्छा आपने सवाल किया। तो अभी जो हम बात करेंगे ना, दिवाली जो है कार्तिक मास की जो होती है अमावस्या तिथि को मनाई जाती है, यानी कि रात्रि का त्यौहार है ये। तो हम ये रात्रि को ही मनाएंगे। तो रात को जो इकतीस तारीख है, जो इकतीस तारीख यानी इकतीस अक्टूबर पड़ता है, उस दिन जो प्रदोष काल लग जाएगा दो बज के चालीस मिनट पर लग जाएगा, यानी अमावस्या की तिथि दो बज के इकतीस तारीख को दो बज के चालीस मिनट पर शुरू हो जाएगी। उसके बाद हम जो पूजा करते हैं ना, वो वृषभ काल में पूजा की जाती है। और हम जब भी पूजा करने का दिवाली पूजन हम देखते हैं ना, तो वृषभ काल भी देखा जाता है, साथ में हम देखते हैं प्रदोष काल कब लग रहा है। तो दोनों जो तिथियां हैं ना, वो इकतीस तारीख को ही हमको मिल रही हैं। लेकिन पौराणिक शास्त्रों के अनुसार ये भी कहा जाता है, हम सूर्योदय तिथि में मनाते हैं हर त्यौहार, तो एक नवंबर लोग बोल रहे हैं, वो इसलिए कंट्राडिक्शन आ रहा है। लेकिन जो सूर्योदय की तिथि में हम दीपावली नहीं मनाते हैं, हम अमावस्या की रात्रि को ही मनाते हैं। तो जो वृषभ काल आएगा वो आपका पड़ेगा छः बज के बीस मिनट पर से शुरू हो जाएगा, रात्रि के आठ बज के ग्यारह मिनट तक रहेगा। और जो आपको अत्यंत पूजन, जो लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त रहने वाला है, वो रहेगा पाँच बज के छत्तीस मिनट से रात्रि के आठ बज के ग्यारह मिनट तक। तो आप इस दौरान अपनी पूजा कर सकते हैं लक्ष्मी जी के लिए। आप पूजा की जो तैयारियां हैं वो उससे पहले यानी दो बज के चालीस मिनट से शुरू करके आप रात्रि को जो पूजा का समय है वो कर सकते हैं। और जो तांत्रिकों का जो समय होता है पूजन का, जो रात्रि का माना गया है, वो है ग्यारह बज के उनतालीस मिनट से बारह बज के इकतीस मिनट तक। यह पूजन के समय है आपके, तो इसी दौरान ही आपको पूजा करनी है। और जो हम लोग पूजा करते हैं ना, हम पारिवारिक यानी कि गृहस्थ जीवन के जो लोग होते हैं वो शाम को ही पूजा करी जाएगी उनसे, यानी पाँच बज के छत्तीस मिनट से ही आप पूजा करेंगे, तो वही शुभ मुहूर्त रहेगा, उसी में लक्ष्मी माँ का आगमन होगा।
नीति जी, आपसे जानना चाहेंगे कि दिवाली पर पूजन की विधि क्या होती है, वो आप हमारे दर्शकों को बता दीजिए।
News eighteen के सारे व्यूअर्स को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं आशा करती हूं कि माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके घर में बनी रहे, धन धान्य की वर्षा हो, आपके जीवन में सुख समृद्धि आए और गणपति भगवान आपके घर के सारे विघ्नों का नाश करें। आज दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी का प्राकट्य हुआ था, यानी कि कार्तिक मास की अमावस्या के दिन माता लक्ष्मी आज के दिन समुद्र मंथन से प्राकट प्रकट हुई थी। और साथ में आज ही के दिन भगवान राम, लक्ष्मण और माता जानकी पुनः अयोध्या में चौदह वर्ष का वनवास काटने के बाद, रावण का वध करने के बाद, एक अंधकार रूपी दानव का वध करने के बाद अयोध्या में आए थे। और अमावस्या की तिथि में क्योंकि चांद नहीं होता है तो कहीं ना कहीं दीपोत्सव का विशेष महत्व माना जाता है। पूरी अयोध्या आज के दिन दीपक के द्वारा सजाई गई थी, घर घर बंधनवार बने थे, बहुत हर्षोल्लास के साथ आ, लोगों ने आज के दिन को सेलिब्रेट किया था। और उसी तरीके से आदिकाल से हम सब हिंदू सनातनी आज के दिवस को विशेष रूप से आ, भगवान राम की वापसी के प्रतीक के रूप में, एक प्रकाश के रूप में, धन धान्य के रूप में माता लक्ष्मी की कृपा के पात्र बनने के लिए इसको हम सभी बनाते हैं। और ये पांच दिन का जो उत्सव है, जो धनतेरस से प्रारंभ होकर भैया दूज तक चलता है, विशेष रूप से इन पांचों दिनों को ही हम दीपावली के अंदर इसको हम कंसिडर करते हैं। लेकिन अमावस्या तिथि का विशेष महत्व है। विधि के लिए सबसे पहले आयुषी जी आ, आ, सबसे पहले तो क्योंकि दीपावली में हम सब जानते हैं, क्योंकि लक्ष्मी जो हैं उनको स्वच्छता बहुत प्रिय है। हम सब अपने घर को सजाते हैं, कोने कोने से सफाई करते हैं, कोई भी गंदगी पुरानी पड़ी है उसको घर से बाहर निकालते हैं, नया पेंट करते हैं और घर को बहुत सुंदर से सजाते हैं। आज के दिन आपको अपने मुख्य द्वार पे, क्योंकि वास्तु की दृष्टि से भी जो आपका द्वार है वहीं से लक्ष्मी का आगमन होना है। माता लक्ष्मी की विशेष कृपा पाने के लिए आज के दिन आप अपने घर का नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर यानी कि ईशान कोण, वहां पे आप एक मंदिर को स्थापित करिए, एक चौकी लगाइए लकड़ी की, उसके ऊपर लाल रंग का कपड़ा बिछाइए और उसको एक मोली से बांध दीजिए। उसके बाद माता लक्ष्मी और गणपति को विराजिए। गणपति को विराजते समय इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि माता लक्ष्मी गणपति के दाहिनी तरफ होंगी, क्योंकि वो माता का ही स्वरूप है। और उसके बाद आप गणपति को, माता लक्ष्मी को, उनको श्रृंगार करें, पंचामृत से पहले सबसे पहले तो स्नान करें और उनका श्रृंगार करें, उनकी उनके लिए एक पूजा की थाली सजाएं, एक घी का दीपक और चार मुखी सरसों के तेल का दीपक आप जलाएं, खील पताशे रखिए। माता लक्ष्मी को सबसे प्रिय कमल के पुष्प हैं, कम से कम छह कमल के पुष्प माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए आज रखिए। भगवान गणपति के समक्ष आप दूर्वा घास रखिए और मिष्ठान रखिए, साथ साथ अरोली चंदन को आप रखिए। कोड़ियों का और गोमती चक्र का विशेष महत्व माना जाता है, तो आज पूजा में पांच कोड़ियाँ, पांच गोमती चक्र अवश्य रखें, साथ साथ पांच हल्दी की गांठें और पांच कमल घंटे गट्ठे के बीज भी आप इस पूजा में अवश्य रखें।
श्री यंत्र अगर आप स्थापित कर सकते हैं आज के दिन, तो आप विशेष रूप से श्री यंत्र को ना केवल स्थापित करें लेकिन उसको श्री सूक्तम के पाठ से आप उसको चार्ज भी करें, जिससे आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा हो। आज के दिन कनकधारा स्तोत्र और श्री सूक्तम के पाठ का विशेष महत्व माना जाता है। अगर किसी भी रूप से आपके घर में धन धान्य की कमी है, निर्धनता बार बार आपके दरवाजे पे दस्तक देती है, तो कनकधारा स्तोत्र और श्री सूक्तम का पाठ कम से कम आप ग्यारह बार आज के दिन करिए और फिर देखिए कि कैसे माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके घर में प्राप्त होगी।
पारुल जी, धन प्राप्ति के लिए कई तरीके के मंत्र जो है जो है उच्चारण उसका किया जाता है। आपसे जानना चाहेंगे कि धन प्राप्ति के लिए कौन सा विशेष मंत्र जो है उपयोग किया जाए।
जी, बहुत बढ़िया सवाल आपने करा, क्योंकि लक्ष्मी जी का तो बिल्कुल कहते हैं ना इंट्रोडक्शन जो होती है लक्ष्मी माँ का, सोचते ही इंसान के मन में धन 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 आना स्टार्ट हो जाता है, सिक्के सिक्के गूंजने लग जाते हैं एकदम से सबके दिमाग में।
हम्म
तो आज जो मंत्रों का ना बहुत बड़ा महत्व माना जाता है, मंत्र उच्चारण रात्रि के समय आपको जब भी आप पूजा करते हैं उनका विशेष महत्व होता है। उस समय पे ये चीज़ें दुगनी होके आपको मिलती हैं, चाहे जिसे रात्रि की पूजा का महत्व है, तो रात्रि में बैठ के जब आप अपना पूजा कर लें, आपकी आरती हो जाए, आप माता लक्ष्मी की आ, सभी लोग पूजा कर लें घर वाले मिलके, उसके बाद आपको ना उसी समय सभी बैठिए, अपने घर के परिवार के सभी लोग बैठिए और आपको उस समय पे मंत्र का उच्चारण करना है। ओम ह्रीं श्रीम लक्ष्मी भय नमः, यह आपको बार बार उच्चारण करना और सभी लोग के करिए जिस जिसको इस समय धन की कमी है। और मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगी कि इस समय पे अगर आपकी धन की या किसी के घर में राहु का बहुत ही पीड़ित है या दशाएं खराब चल रही हैं या राहु की वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही हैं, तो लक्ष्मी का प्रिय हाथी बहुत है, तो आप चांदी का हाथी ज़रूर एक बार माँ लक्ष्मी को अर्पित करें, चढ़ाएं और उनके साथ विराजमान करें जो आप पूजा अर्चना करेंगे। और अगर जो भी लोग आ, किसी एलिमेंट का जैसे सोना चांदी का नहीं ले सकते हैं, उनके लिए बहुत एक मिट्टी का आप हाथी लीजिए जिसकी सूंड उठी हुई ना हो, लेफ्ट स्टेप जो होता है यानी लेफ्ट उसका पैर होता है आगे की साइड पे होना चाहिए, सूंड उसकी नीचे की ओर होनी चाहिए। मिट्टी का हाथी लीजिए, विराजमान कीजिए लक्ष्मी माँ के साथ उसको और उसकी पूजन कीजिए प्रॉपर तरीके से। और लक्ष्मी जी का मंत्र का जाप बार बार करना है, जिस वजह से आपको धन भी आए। और साथ में आपको आज हाथी अगर मिलता है ना, तो आज आपको हाथी को गन्ना ज़रूर खिलाना है, जिससे आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी और साथ में आपको धन के भी लाभ होंगे और अनेक प्रकार के स्रोत भी खुलेंगे। और आपको आज धन के लिए मैं बोलूँ तो कौड़ियाँ तो रखनी ही है, कौड़ियों के साथ साथ अगर हो सके कमल गट्टे की जो माला होती है ना, वो बना के माँ लक्ष्मी को चढ़ाइए। और साथ में कौड़ियों के साथ साथ एक यंत्र या फिर लक्ष्मी गणेश का जो सिक्का होता है, चांदी का सिक्का, वो रख के लाल कपड़े में बांध के और अपनी तिजोरी में पूजा करके रख लीजिए। इससे धन के जो स्रोत होते हैं, आय के स्रोत होते हैं, ज़रूर खुलेंगे और आप के पास लक्ष्मी जी का आवागमन भी होगा।
बिल्कुल, जिस हिसाब से आपने बताया कि कैसे माता लक्ष्मी को प्रसन्न करें, जाहिर सी बात है जो दर्शक देख रहे होंगे वो ये इस उपाय को करने की कोशिश भी करेंगे। अब मैं अगला सवाल नीति जी से ले लेना चाहती हूँ। नीति जी, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अचूक उपाय कौन कौन से करें, क्योंकि कुछ तो पारुल जी ने बताया, आप क्या कुछ बताना चाहेंगी दर्शकों को वो बता दीजिए।
देखिए, हमारे शास्त्रों में यत्र तत्र नारीस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता का सिद्धांत है।
हम्म।
सबसे पहले तो लक्ष्मी पूजन को आपको अपने कैरेक्टर में उसको इनिबिट करना, यानी कि आपको जितनी भी नारी स्वरूप है आपके जीवन में, आपकी माता, आपकी बहन, आपकी बिटिया, आपकी आ, और जब विवाह होता है तो कहते हैं कि लक्ष्मी घर में आई हैं, तो आपकी पत्नी, और अगर आप जॉब करते हैं तो आपकी कोलीग्स, आप बाहर जाते हैं तो आप जितनी भी लेडीज़ को मिलते हैं किसी भी एज ग्रुप की, उनको सम्मान देना है, उनको आदर देना है, क्योंकि अगर आप नारी को सम्मान नहीं देंगे तो लक्ष्मी की कृपा आपको कभी भी प्राप्त नहीं होगी। जो समाज में दुराचार चल रहा है तो उससे यही प्रतीत होता है कि कहीं ना कहीं हमको अपने संस्कारों को पुनः जागृत करने की आवश्यकता है। दूसरी बात, लक्ष्मी क्योंकि चंचला है और लक्ष्मी भगवान विष्णु की पत्नी है, विशेष रूप से आ, साउथ में भूदेवी की भी पूजा की जाती है, यानी कि मदर अर्थ की, क्योंकि हमें जितनी भी संपदा है वो पृथ्वी के गर्भ से ही मिलती है। साथ साथ आज के दिन माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए आपको श्री यंत्र को ज़रूर अपने मंदिर में, अपने कार्यस्थल में स्थापित करना चाहिए। आपको मार्केट से स्फटिक का श्री यंत्र भी मिलेगा और अष्टधातु का भी श्री यंत्र मिलेगा। उसको एक चांदी की प्लेट में आप उसको स्थापित करें, उसको पंचामृत से स्नान करवाएं और महालक्ष्मी मंत्र के साथ श्री सूक्तम का कम से कम ग्यारह बार आप पाठ करें, कनकधारा स्तोत्र का भी आप पाठ करें और इस श्री यंत्र को आप चार्ज करें। इसमें अक्षत आप अर्पण करें, साबुत होने चाहिए चावल, उनको अर्पण करें। छह कमल के पुष्प, क्योंकि कमल के ऊपर माँ लक्ष्मी विराजती हैं, तो छह और छह जो संख्या होती है वो शुक्र की संख्या होती है। शुक्र कहीं ना कहीं नेतृत्व करते हैं माता लक्ष्मी क्या का ही, और ये ग्रह आपको लग्जरी, आपके जीवन में हार्ड कैश, जितना भी आप कंफर्ट्स देखते हैं लाइफ के, वो सब आपको शुक्र यानी कि प्लैनेट वीनस की कृपा से प्राप्त होता है। उसका अंक न्यूमरोलॉजी में छः है, तो छः की संख्या में कमल के पुष्प आप माँ लक्ष्मी को अर्पण करेंगे। साथ साथ छः ही कमल गट्टे के बीच छः गोमती चक्र, छः पीली कोड़ियाँ, छः हल्दी, साथ में आपको मार्केट से लक्ष्मी की कुंजी मिलेगी, कुबेर कुंजी। वो कुंजी कहीं ना कहीं आपके जीवन में जो वो ताले लगे हुए हैं जहाँ से आपको धन की प्राप्ति हो रही है या ब्लॉकेज है, वो ताला खोलेगी। तो एक कुबेर कुंजी को भी आज आप आज के दिन स्थापित करिएगा। साथ साथ माता लक्ष्मी को आज के दिन आपको मीठा पान का भोग लगाना है। ऐसा करने से आपके ना केवल जीवन में धन की कृपा प्राप्त होगी, लेकिन आपके रिश्तों में भी मिठास बनी रहेगी। इसके उपरांत माता लक्ष्मी को जब आप ये पूजा कर लेते हैं तो इसको आपको लाल कपड़े बिछाकर अपने धन स्थान में, अपने मंदिर में आप इस श्री यंत्र को स्थापित करें और नित्य आप रोज थोड़ा सा समय निकाल के थोड़े से अक्षत और पुष्प आप इसको अर्पण करें, चंदन का तिलक लगाएं और ओम श्रीम माँ लक्ष्मी के बीज मंत्र को एक सौ आठ बार केवल जाप करके माँ लक्ष्मी से अपने घर आह्वान की आप ऐसे प्रार्थना करके आप करें। निश्चय आप देखिएगा कि धन की कोई भी कमी अगर आपके घर में चल रही है तो वो इस उपाय से खत्म हो जाएगी।
बिल्कुल नीति जी, आपने जो दर्शकों को बताया धन की वर्षा के लिए कौन कौन से मंत्र का आप जो है उच्चारण कर सकते हैं और जैसे पारुल जी ने भी बताया कौन कौन से आप उपाय कर सकते हैं। अगर आप ये तमाम तरीके के उपाय करते हैं तो माता लक्ष्मी की जो कृपा है वो आप पर बनी रहेगी। और यहाँ पर रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि कौन से राशियों को कौन सा खास उपाय करना चाहिए दिवाली के मौके पर।